जाम के जाम से दिल्ली वाले कैसे डिजात नहीं पा रहे हैं हम जगा जगा उन जगाओं पर जा रहे हैं जहां पर जो रोड के मरमत का काम चल रहा है और उसके चलते जो दिल्ली में कई इलाकों में जाम की जो समस्या है बड़ी समस्या बनती जा रही है आई जी आई एरपोर्ट जाने का ये रास्ता है सीधा ये प्याहा से गुडगा हो जा सकते हैं और यहाँ पर अंडर पास बनाने का काम शुरू हो रहा है 90 दिन का जो टाइम पीरेड है वो रखा गया इसी कि साइटी फ्लाइवर्क बनाने का काम किया जा रहा है और इसके चलते ये कहा जा रहा है कि आगे महिपालपूर की तरफ जो रास्ता है वहाँ पर जाम लग जाएगा ये पूरा ये रोड है आप आगे देखेंगे कि किस तरीके से जो काम है वो अभी तेजगती से याप चलने के लिए शुरू हुआ है अंडरपास बनाने का काम यहाँ पर किया जा रहा है आपको तमाम जो वाकस है वो यहाँ पर दिख जाएंगे याप आप दिखेंगे किस तरीके से जो लोहे की ग्रिल्स है जिनका प्रेयोक किया जाता है जब हम सड़ा किया फिर मकान ये घर बनाते हैं उसमें मज़ूर इस तरीके से जो लाइन है रेट कलर की वो यहाँ पर से रोखा गया है इस रास्ते को कि आप इस रास्ते का प्रेयोग आपको नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर मरमत का काम चल रहा है और आप देखें कि इसके जो गाडियां है उनकी रफ्तार है वो बहुत दीमी हो गई है और चुकि जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है वैसे वैसे गाडियों की जो संख्या है वो बढ़ती जाती है और उसके चलते जाम लग जाता है और ये कहा जा रहा है कि महिपालपूर और आगे जो एरपोर्ट की तरफ जाने वाले जो मार गया है या फिर सीधा आप अगर गु कर्माण का काम है ये दौनों केरिजवे 90 दिन के लिए बंद कर दिये गए हैं और ये कहा जा रहा है कि इतने दुनों में जो काम है वो पूरा हो जाएगा और इससे द्वार का महिपालपूर और बसंद कुंज के आसपास का जो एरिया है वहां पर जाम लगने की संभावना बताई जाती है कि सुबह शाम वहां पर जाम लग जाएगा और यह हम तस्वीरे दिखा रहें कि किस तरीके से यह जो रोड है इस रोड के बंद होने से किस तरीके से जो लोग है उनको दूसरे अन्यमार्गियों का प्रयोग करना पड़ता है जिससे उन्हें जो संख्या है गाडियों की वह बहुत जादा एक मार्क पर दिखाई देने लगती है और वहां पर जाम बढ़ जाता है आपको हमने अभी चुराग दिल्ली फ्लाइवर की तस्वीर दिखाई थी कि किस तरीके से जब हम नहरू प्लेस से जब हम सेंट्रल दिल्ली की तरफ आते हैं या फि जहां कि एक अपरेल तक जो काम है उसको पूरा हो जाएगा यहां पर हम आपको जगर जगर जा रहे हैं क्योंकि दिल्ली का जो जाम है वो एक बड़ी समस्या भीते कई सालों से बना हुआ है और इस समस्या से निजात आखिर दिल्ली वालों को कैसे मिलेगा है यह एक सवाल फिर से और बार-बार खड़ा हो जाता है क्योंकि बिना किसी प्लानिंग के जब मरमत का काम किया जाता है तो लोग हैं उनको बहुत ज्यादा जाम से जूचना पड़ता है और हर बार अपने दफ्तर या फिर अपने किसी विरोजमर्रा के काम को पूरा करने के लिए जो वो अपने घर से बाहर निकलते हैं तो उने बहुत ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती है लोगों का ये भी कहना है कि अगर हमें इस मार्ग से जाने में जब हमें 15 मिनिट लगते थे अब हमें 35-45 मिनिट लगते हैं जहां हम 20 मिनिट लगते थे वहां हमें कभी-कभी एक से डेढ़ घंटा हो जाता है यानि कि हमारा जो समय है वह बहुत ज्यादा इस जाम में लग जाता इस जाम से बाहर आने में हम यहीं चाते हैं कि नियम और को रखके मैं पनाने का काम किया जाए ताकि हम दिल्ली वाले उनको जाम की समस्या का सामना ना करना पड़े आपको कित पंदरा मिनट बीस मिनट लेट होता हूं तरीके से जब हाइवेज या तमाम सड़कों के बनाने का काम होता है बिना प्लानिंग के और जिसकी वज़े से दिल्ली वाले जुटते क्या कहना चाहेंगे यह काम तरीके से नहीं होते जगे जगे रोड तूटे पड़े हुए हैं और दिल्ली में ट्रैफिक का वैसे ही मारा मारी है तो टाइम लग जाता है उपस पहुंचने में लेट हो जाते हैं तो पहले कितना टाइम लगता था आपको गुडगाओ जाने में पहले लगता था काम शुरू हो जाता है और बिल्कुल भी साही तरीके से नहीं होता है जिसके वज़े से हम परिशान है क्या गहेंगे इसको लेकर तो यह काम को थोड़ा जल्दी कर दे तो यह जाम भी ना लगे